Welcome student, आज हम लोग chloroplast के बारे में पढ़ेंगे, जो कि एक फोटोसिंथेटिक एपरेटस है जिसमें कि क्लोरोफिल पिगमेंट पाया जाता है, जो कि photosynthesis की प्रक्रिया में हेल्प करता है, जिसके बिना photosynthesis पॉसिबल नहीं है। मैंने आपको जब photosynthesis का रिएक्शन बताया था तब भी मैंने क्लोरोफिल के इम्पोर्टेंस को बताया था कि क्लोरोफिल photosynthesis की प्रक्रिया में ज़रूरी होता है, वही सनलाइट को जो है कैप्चर करता है। तो अपने पिछले क्लासेस में तो हम लोगों ने photosynthesis क्या है समझ लिया था, photosynthesis का सिग्निफिकेंस समझ लिया था, photosynthesis में जो ऑक्सीजन निकलती है उसका सोर्स क्या है जो कि वाटर होता है, ये समझ लिया था। अब हम लोग photosynthesis की मैकेनिज्म को समझेंगे जिसमें डार्क रिएक्शन होता है, लाइट रिएक्शन होता है। तो उसके पहले जानने उस इस डार्क और लाइट रिएक्शन को जानने से पहले हमें chloroplast के स्ट्रक्चर को समझना ज़रूरी है, क्योंकि chloroplast के अंदर जो ग्रैना सिस्टम पाया जाता है जिसमें लाइट रिएक्शन होता है, जो स्ट्रोमा पाया जाता है जिसमें डार्क रिएक्शन होता है, ये सब क्रियाएं जो होती हैं वो chloroplast के अंदर ही होती हैं। इसलिए हम लोग photosynthesis को समझने से पहले आइए chloroplast के बारे में समझ लेते हैं। chloroplast जो है एक सेमी ऑटोनॉमस सेल ऑर्गेनेल्स है जिसमें अपना खुद का डीएनए पाया जाता है, इसीलिए उसको सेमी ऑटोनॉमस कहते हैं। और उसमें जो chloroplast में जो क्लोरोफिल पिगमेंट होता है उसकी वजह से ही प्लांट का कलर ग्रीन होता है और वही पिगमेंट लाइट एनर्जी को ट्रैप करता है। तो सबसे पहले देखिए मैंने एक लीफ बनाया है जो कि एक ग्रीन लीफ है, इसका एक सेक्शन मैंने काट के यहाँ ले लिया है। अब देखिए ये लीफ का मैंने सेक्शन काट के ले लिया है जिसमें ये क्यूटिकल है, एपिडर्मिस है, पैलिसेड मीजोफिल सेल है, स्पंजी मीजोफिल सेल है, यहाँ स्टोमेटा है। तो जो ये chloroplast पाए जाते हैं ये मीजोफिल सेल्स में पाए जाते हैं। यहाँ देखिए मैंने मीजोफिल सेल्स का स्ट्रक्चर बनाया है और जिसमें ये गोल गोल आपको ये डॉट्स दिख रहे होंगे ग्रीन कलर के, यही chloroplast होते हैं। और यहाँ स्टोमेटा देखिए मैंने ओपनिंग बनाया था जिसके थ्रू मैंने बताया था कि सी ओ टू एंटर करता है। अब देखिए इस, इस पैलिसेड मीजोफिल सेल्स जो है जिसमें क्लोरोफिल पाए जा रहे हैं पिगमेंट, उसका मैंने एक सेक्शन जूम करके ले लिया है। ये देखिए मीजोफिल सेल है, ये इसका न्यूक्लियस है, ये सेल वॉल है और यहाँ आपको ये जो ग्रीन कलर का दिख रहा है यही सेल ऑर्गेनल्स है, chloroplast है, जिसके बारे में आज हम डिस्कस कर रहे हैं। ये chloroplast को देखिए मैंने जूम करके ले लिया है, ये एक सिंगल chloroplast है।
जिसमें ये ब्लैक ब्लैक आपको जो दिख रहा है ये ग्रेना है, और ये जो ग्रीन ग्रीन दिख रहा है इसमें लिक्विड वो है स्ट्रोमा। तो आइए अब हम लोग क्लोरो, और एक बात और याद रखिए कि प्लांट में क्लोरोफिल स्टोमेटा में भी पाए जाते हैं। यहाँ देखिए जो स्टोमेटा है उसको जूम करके मैंने एक स्टोमेटा का स्ट्रक्चर बनाया है, जिसमें ये गॉड सेल है और इसके अंदर आपको यहाँ ग्रीन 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 आपको जो है क्लोरोफिल दिख रहा होगा। तो ये तो आप लोग समझ लिए कि क्लोरोफिल जो है ग्रीन प्लांट्स में पाया जाता है, लीव्स में पाया जाता है, और उसको मैंने जूम करके दिखा दिया, chloroplast को जो है जूम करके दिखा दिया। अब आइए इसको डिटेल स्ट्रक्चर इसका समझते हैं कि ये किस तरह से photosynthesis के क्रिया में बहुत ही उपयोगी होता है। ये देखिए, ये मैंने chloroplast का स्ट्रक्चर बनाया है, जिसमें ये जो chloroplast है ये ऊपर बाहर की तरफ इसमें डबल मेम्ब्रेन होती है। एक तो आउटर मेम्ब्रेन होती है जो स्मॉल मॉलिक्यूल के लिए परमिएबल होती है, मतलब इस, और जो है ये, और ये इनर मेम्ब्रेन होती है, और इन दोनों के बीच में जो स्पेस होता है उसको इंटर मेम्ब्रेन स्पेस कहते हैं, जो कि hundred ten to thirty angstrom जो है थिक होता है। इसकी थिकनेस टेन टू थर्टी एंगस्ट्रॉम होती है। अब ये जो आउटर मेम्ब्रेन होती है इसकी, ये ज़्यादा परमिएबल होती है, इसकी परमिएबिलिटी इनर मेम्ब्रेन के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है। इनर मेम्ब्रेन जो होती है वो सेलेक्टिवली परमिएबल होती है। अब तो हम लोगों ने इसके मेम्ब्रेन के बारे में समझ लिया। अब इसकी मेम्ब्रेन, इनर मेम्ब्रेन के अंदर जो है ये आपको जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है इसको ग्रैनम बोलते हैं। और इसकी एक सिंगल यूनिट की बात करें, जैसे कि एक फाइल के ऊपर एक कॉइन के ऊपर दूसरा कॉइन, तीसरा कॉइन, कॉइन चौथा कॉइन करके हमने रख दिया हो, इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं, एक फाइल के ऊपर दूसरी फाइल। लेकिन इसके एक, एक कॉइन को मान लीजिए हमने सेपरेट कर दिया, एक पार्ट को इसके हमने सेपरेट किया, तो इसके जो जिस यूनिट से ये मिलकर बना होता है उसे थैलाक्वाइड कहते हैं। और ये जो थैलाक्वाइड एक दूसरे के ऊपर, एक के ऊपर दूसरा, दूसरे के ऊपर दूसरा अरेंज करके जो स्ट्रक्चर बनाता है उसको हम ग्रैनम कहते हैं। तो अब ये जो थैलाक्वाइड होता है ये एक, एक ये थैलाक्वाइड जो होता है, ये जो है ये एक के ऊपर एक अरेंज रहता है और एक chloroplast मॉलिक्यूल में, एक chloroplast ऑर्गेनल्स जो होता है उसमें आपको फिफ्टी, फिफ्टी टू सिक्सटी ग्रेना एक chloroplast के अंदर देखने को मिल सकते हैं। और एक ग्रेना जो कि थाइलाकॉइड की यूनिट से मिलकर बना होता है, एक ग्रेना में टेन टू हंड्रेड थाइलाकॉइड मिले होते हैं। टेन टू हंड्रेड थाइलाकॉइड से मिलके एक के ऊपर एक अरेंज होके ये ग्रेना बनता है। तो जो फोटोसिंथेटिक सिंथेसिस का जो लाइट रिएक्शन होता है या जिसे लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन कहते हैं, जो सोलर एनर्जी के प्रेजेंस में होता है, वो chloroplast के इसी ग्रेना पार्ट, ग्रेना में ही होता है। तो आइए इस, अ, ग्रेना में ही होता है। जैसे हमने एक थैलाक्वाइड को ले लिया यहाँ से, एक यूनिट ग्रेनम से, ये देखिए ये एक थैलाक्वाइड का स्ट्रक्चर है, ये थ-, और ये थैलाक्वाइड मेम्ब्रेन है, ये लॉक्यूलस है, इसको हमने थोड़ा सा कट करके दिखाया है सेक्शन इसका। और यहाँ ये जो रसगुल्ले की तरह आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ये है क्वांटासोम्स। यहाँ देखिए मैंने एक क्वांटासोम्स को जूम करके ले लिया है। ये एक क्वांटासोम है जिसमें आपको 400 से 600 पिगमेंट मॉलिक्यूल मिल सकते हैं। ये जो क्वांटासोम है इसी में पिगमेंट मॉलिक्यूल होते हैं, जैसे क्लोरोफिल ए हुआ, क्लोरोफिल बी हुआ, जेंथोफिल हुआ, फाइकोबिलिन्स हुआ, कैरोटिनाइड्स हुआ, ये सारे कैरोटीन हुआ, ये सारे पिगमेंट जो है इसी क्वांटासोम के अंदर पाए जाते हैं। और इसी क्वांटासोम को ही हम लोग फोटोसिंथेटिक यूनिट कहते हैं। इसके अंदर जो पिगमेंट पाए जाते हैं जैसे क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल बी और बाकी जो होते हैं, वही जो है फोटोसिंथेटिक, वही photosynthesis में जो लाइट आती है, लाइट एनर्जी को ट्रैप करते हैं, जिसमें सबसे मेन तो क्लोरोफिल ए और बी होता है। और ये जो बाकी पिगमेंट होते हैं कैरोटीनाइड, फाइकोबिलिन, जेंथोफिल, ये सब एसेसरी पिगमेंट होते हैं जो, और ये हर पिगमेंट की सनलाइट को एब्जॉर्ब करने की, ये सारे पिगमेंट अलग-अलग वेवलेंथ की लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं। सारे पिगमेंट की कैपेसिटी अलग-अलग होती है। और ये जो एसेसरी पिगमेंट होते हैं कैरोटीनॉइड्स, फाइकोबिलिन, जेंथोफिल्स, ये सनलाइट को एब्जॉर्ब करके ट्रांसफर करते हैं क्लोरोफिल के पास, क्लोरोफिल मॉलिक्यूल के पास, जहाँ पे जो है जो रिएक्शन सेंटर होता है, रिएक्शन सेंटर होता है जहाँ पे लाइट रिएक्शन होता है, जहाँ पे एटीपी बनती है, NADP2H का फॉर्मेशन होता है। अब हम लोग इतना तो समझ लिए कि ग्रीन लीव्स में जो है क्लोरोफिल, क्लोरोप्ला-, मीजो, ग्रीन लीफ में मीजोफिल सेल्स में chloroplast पाए जाते हैं। chloroplast के अंदर ही क्लोरोफिल पिगमेंट पाया जाता है जो कि थैलाक्वाइड में होता है, और इसमें ग्रेना सिस्टम होता है जो कि थैलाक्वाइड की यूनिट से बनकर मिलकर बना होता है। हमने थैलाक्वाइड का सेक्शन काट के दिखाया आपको, और उसमें जो ये क्वांटासोम्स होते हैं उसको भी एक यूनिट को डिस्क्राइब किया कि उसमें फोटोसिंथेटिक पिगमेंट पाए जाते हैं। अब इतना तो हम लोग समझ गए। अब आइए chloroplast की बाकी स्ट्रक्चर को समझते हैं। ये इनर मेम्ब्रेन के अंदर जो कोलाइडल लिक्विड भरा होता है उसको हम लोग स्ट्रोमा कहते हैं। उसी स्ट्रोमा में डार्क रिएक्शन होगा जिसे हम लोग कैल्विन साइकिल कह, कहेंगे, वो डार्क रिएक्शन इसी स्ट्रोमा में होगा। तो ये जो लाइट रिएक्शन में एटीपी NADP2H बनेगा वो डार्क रिएक्शन में यूज हो जाता है, और ये डार्क रिएक्शन इसमें होता है स्ट्रोमा में, उसमें जो है लाइट की, लाइट एनर्जी की जरूरत नहीं होती है, इसीलिए हम लोग इसको जो है डार्क रिएक्शन कहेंगे। अब स्ट्रोमा में और क्या-क्या होता है? स्ट्रोमा में राइबोसोम्स पाए जाते हैं, इसमें हर तरह के आरएनए पाए जाते हैं, कुछ आयंस भी पाए जाते हैं, और प्रोटीन सिंथेसिस इसमें बहुत ही अच्छे से होती है। और इस तरह से आपको यहाँ दिख रहा होगा राइबोसोम्स बनाया है मैंने, प्लास्टोग्लोब्यूल्स पाए जाते हैं, स्टार्च ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं इसके स्ट्रोमा में। और डार्क रिएक्शन होने में जिन जिन एंजाइम्स की जरूरत होती है वो सारे एंजाइम इसके स्ट्रोमा में पाए जाते हैं। ये जो लिक्विड होता है उसमें उसके सारे एंजाइम्स पाए जाते हैं। ये देखिए हमने बनाया है, ये स्टार्च ग्रेन्यूल है, ये राइबोसोम्स है। और हाँ, ये जो ग्रैनम होता है इसको जो कनेक्ट करती हैं, जो ये चैनल आपको दिख रहा होगा यहाँ पे देखिए, ये जो चैनल दिख रहा है ये एक ग्रेना को दूसरे ग्रेना से कनेक्ट किया है, यहाँ पे ये इसे इससे दूसरे को कनेक्ट किया है। ये जो एक दूसरे को कनेक्ट किए रहते हैं इन्हें हम फ्रिट चैनल कहते हैं या फिर लैमिली कहते हैं, स्टोमेटल लैमिली भी कह सकते हैं।
ये हर ग्रैना को एक दूसरे से कनेक्ट करती है। इसमें जो है ये इसमें एक chloroplast डीएनए होता है, इसमें एक डीएनए पाया जाता है जो कि सर्कुलर डबल मेम्ब्रेनस होता है, डबल मेम्ब्रेन का बना हुआ सर्कुलर होता है, जिसको हम chloroplast डीएनए या सीपीडीएनए भी कह, कह सकते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ लिखा हुआ है। आप इसे जो है प्लास्टिक डीएनए भी कह सकते हैं। तो ये इसमें सर्कुलर डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है जिसमें हंड्रेड जीन्स पाई जाती हैं। हंड्रेड जीन्स इस सर्कुलर डबल स्टैंडर्ड डीएनए में पाई जाती हैं जो कि प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्पफुल होती हैं। तो अपने आज के चैप्टर में हमने chloroplast जो सेमी ऑटोनॉमस सेल ऑर्गेनेल्स है उसमें हम लोगों ने उसके स्ट्रक्चर, उसमें ग्रैना सिस्टम को, स्ट्रोमा सिस्टम को, उसके पूरे स्ट्रक्चर को अच्छी तरह से समझ लिया है। अब अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम photosynthesis की मैकेनिज्म को समझेंगे, डार्क रिएक्शन क्या है समझेंगे, लाइट रिएक्शन क्या है समझेंगे। इन सबको समझने के लिए chloroplast का स्ट्रक्चर समझना जरूरी था, इसलिए मैंने पहले आप लोगों को chloroplast का स्ट्रक्चर समझा दिया है। आगे की वीडियो को देखने के लिए चैनल को, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.